तो चलिए जानते हैं कि एच वन बी वीज़ा भारतीय IT पेशेवरों के लिए क्यों ज़रूरी है और यह भारतीय अर्थव्यवस्था में कितना फ़ायदा पहुंचाता है, कितना फ़ायदा पहुंचाता है। ये रहा डोनाल्ड ट्रंप का एक चुनावी पेच खेला कि अब वहाँ के वहाँ के उद्योग उद्योग में बाहरी IT पेशेवरों को एच वन बी वीज़ा नहीं दिया जाएगा। तो ट्रंप ने एच वन बी वीज़ा धारकों को दिया बड़ा झटका। अब विदेशी कामगारों को नहीं रख सकेगी एजेंसियाँ। यही बात है, यही बात हमें बताए भी। तो ये अमेरिका की राजधानी है वाशिंगटन। पीटीआई एक समाचार एजेंसी है, भारत क्या है, प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया। तो अमेरिका में नौकरी की चाह रखने वाले भारतीय IT पेशेवरों को राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने बड़ा झटका दिया है। ट्रंप ने एक कार्यकारी आदेश पर हस्ताक्षर किए, जिसके तहत अब अमेरिका की सरकारी एजेंसियाँ एच वन बी वीज़ा धारकों को नौकरियाँ पर नहीं रख सके। यही कारण है, इसीलिए चर्चा में थे। एक महीने पहले किया गया था ऐलान। तो अमेरिका में इस साल राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव होने वाले हैं। इसके मद्देनज़र ट्रंप प्रशासन ने अमेरिकी कामगारों के हिते को, हितों को बचाने के नाम पर तेईस जून को इस साल के अंत तक के लिए एच वन बी और विदेशी कामगारों को अमेरिका में काम करने के लिए जरूरी अन्य वीज़ा को निलंबित करने का ऐलान किया था। उसके एक महीने बाद यह आदेश जारी किया गया। चौबीस जून से प्रभावी होगा फैसला। यह फैसला चौबीस जून से ही प्रभावी माना जाएगा। आदेश पर हस्ताक्षर करने के बाद ओवल ऑफिस में ट्रंप ने पत्रकारों से कहा कि उनकी सरकार यह बर्दाश्त नहीं करेगी जिससे सस्ते विदेशी कामगारों के लिए कठिन परिश्रम करने वाले अमेरिकी नागरिकों को नौकरी से हटाया जाए। तो क्या है एच वन बी वीज़ा, ये बताते हैं। तो एच वन बी वीज़ा एक गैर आप्रवासी वीज़ा है जो अमेरिकी कंपनियों को विदेशी विशेषज्ञों को नौकरी पर रखने की अनुमति देता है। अमेरिका में काम करने वाले ज़्यादातर भारतीय IT पेशेवर इसी वीज़ा पर वहां जाते हैं। अमेरिकी टेक टेक कंपनियां हर साल इसी वीज़ा पर भारत और चीन समेत दूसरे देशों से हजारों कर्मचारियों को नौकरी पर रखती है। तो बीते दिनों कोर्ट पर खटखटाया था रास्ता इसी के एच वन बी वीज़ा के मामले हैं। तो बीते दिनों अमेरिका की पांच शीर्ष व्यापार संस्थाएं भी एच वन बी समेत तमाम नॉन इमिग्रेशन वीज़ा पर राष्ट्रपति ट्रंप के लिए एक हालिया आदेश के खिलाफ कोर्ट पहुंच गई थी। इस संस्थाओं की दलील थी कि विदेशी कामगारों को वीज़ा नहीं देना अमेरिकी कारोबारों कारोबारों की प्रतिमा से वंचित वंचित करना है।
तो ग्रीन कार्ड से भी मायूसी, क्योंकि आप छः साल छः साल का यदि HiB visa बनता है तो छः साल बाद वहाँ नागरिकता के लिए अप्लाई कर देता है, इसीलिए तो ग्रीन कार्ड से ही मायूसी। उधर एक सांसद के मुताबिक ग्रीन कार्ड के लिए भी भारतीयों को बैकलॉग इतना बढ़ गया है कि इस कार्ड को पाने के लिए एक सौ पंचानवे साल तक इंतजार करना पड़ सकता है। बता दें कि यह कार्ड मिलने से अमेरिका में अस्थायी रूप से बसने और काम करने की इजाज़त मिल जाती। तो अमेरिका में काम कर रहे करीब छः लाख भारतीयों ग्रीन कार्ड इंतजार करना पड़ा, छः लाख भारतीयों को। चलिए वीडियो हमारे देखते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम लोग बता दिए आपको कि एच वन वीज़ा क्या है।